दोस्तों कि आप जानते हैं कि आज यानि 4 जुलाई को अर्थ सन से दूर हो जाएगी क्यों हो रही है ये गटना और इसका हमारे लाइफ पर क्या एफेक्ट पड़ेगा और कुछ पड़ेगा भी अब नहीं जानने के लिए बने रहे वीडियो के एंड तक चार जुलाई को अर्थ अपने अफेलियोन पवाइंट पर पहुनच जाएगी अफेलियोन पवाइंट वह प्वाइंट है जहां अर्थ अपने ओर्बिट में सन से सबसे जादा दूर होती है मतलब कि चार जुलाई को अर्थ अपने एंड्वल सोलर फार पॉइंट पर पहुन जाएगी यानि चार जुलाई को अर्थ सूरच से सबसे जादा दूरी पर होगी यानि ये डिस्टेंस होगा 152.1 मिलियन किलोमेटर या फिर 94.51 मिलियन माइस इस तोरान रोज के कंपरिटिवली सोलर रडियेशन हमारी जमीन पर 7% कम हो जाएंगी यानि सन की हामफुल रडियेशन से इस दिन हम 7% जादा बचाप कर पाएंगे अर्थ का ओर्बिट एक ऐसा ओर्बिट है जहां वो सन के चारो तरफ एक रेवोलिशन करती है और ये रेवोलिशन वेस्ट ए इस्ट की तरफ होता है और अर्थ सन की एक रेवोलिशन 365.25 डेस में कम्प्लीट करती है और इस दोरान सन और अर्थ के बीच का जो डिस्टेंस है वो 14.96 करोड किलोमेटर होता है बट इस घटना के दोरान हम लोग सन से 15.21 करोड किलोमेटर अफिलियोन पॉइंट पर पहुंचाएंगे और ऐसा पहली बार नहीं हो रहा बलकि हर साल 4 जुलाई को ऐसा ही होता है अगर चैनल पर नए आए हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन अभी ओन कर दीजे क्योंकि ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स आपको यहाँ पर मिलते रहेंगे और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजी तक यूने भी पता चले कि हम संसे दूर जा चुके हैं थैंक्स पूर वोचिंग दर वीडियो तब तक के लिए टेक केर एंड बाई बाई